दोस्तों, अगर आप भी ऐसे लोगों में से हैं जो थोड़ा सा काम करते हैं और बहुत जल्दी थक जाते हैं, कितना भी खा पी लें और कुछ भी खा पी लें, लेकिन फिर भी आपके शरीर में ऊर्जा समझ में ही नहीं आती कि जा कहाँ रहा है ये खाना। एक तो कोई काम में मन नहीं लगता और अगर कोई काम करने लग जाए तो उसके लिए शरीर में हमारे ऊर्जा नहीं होती। वहीं कुछ लोग इतने ज़्यादा उत्साहित होते हैं अपने काम को लेके, उनके अंदर एनर्जी ख़त्म ही नहीं होती है। इसका सबसे बड़ा रहस्य मैं आपको बताने वाली हूँ, जो कि आपको ये वीडियो अंत तक देखकर समझ में आ जाएगी। इसका सबसे बड़ा रहस्य, इसका सबसे बड़ा जो राज है ना, वो हमारे शरीर में ही हमारे अंदर छुपा हुआ है। ये जो हमारा शरीर है ना, इसमें ऊर्जाओं का भंडार है, लेकिन हमें इसके बारे में जानकारी नहीं होती। अविद्या के कारण हम इस एनर्जी को पूरी ज़िंदगी पहचान नहीं पाते हैं। देखिए, मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल से समझाऊंगी। हमारे जो ऋषियों और मुनियों को आपने देखा है कि जो कि कई कई दिनों तक तपस्या करते हैं और बिना कुछ खाए पिए उनका शरीर कैसे चंचल सा होता है। अगर उनसे थोड़ी देर बात करें तो आपको लगेगा कि इनके अंदर अपार ऊर्जा कैसे आई, चेहरा चमकता हुआ रहेगा, आंखों में वही तेज होगा। ये सारी चीज़ें हमें क्यों नहीं मिल पाती? वो हमें इसलिए नहीं मिल पाती क्योंकि हम अपनी सांसों पर कोई तवज्जो नहीं देते हैं। जी हाँ, सांसें। आपको मैं बताऊं, अकॉर्डिंग टू स्वामी सत्यानंद सरस्वती जी, चौबीस घंटे में हम इक्कीस हज़ार छह सौ बार सांस लेते हैं। अब इतनी बार सांस लेते हैं लेकिन हमें फिर भी इन सांसों के बारे में कुछ भी पता नहीं होता। बस सांसें आ रही हैं, जा रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं। जब पहली सांस ली थी और आखिरी सांस तक ये पूरा का पूरा काम चलता रहा, लेकिन ज़िंदगी भर बस हमने इस सांसों को फॉर ग्रांटेड लिया। लेकिन अब इस वीडियो के माध्यम से जब आपको पता चल गया कि सांस ही वो रहस्य है, तो आपको इस पर काम करना चाहिए। देखिए, हमारे लंग्स की जो कैपेसिटी है ना, लगभग पाँच से छः लीटर की कैपेसिटी होती है। इतनी हम सांसें अपने लंग्स पर भर सकते हैं। लेकिन आपको पता है, हम सांस जो लेते और छोड़ते हैं ना, वो सिर्फ पाँच सौ एम एल इतनी सांसें लेते हैं। यानी कैपेसिटी तो इतनी है, लेकिन सांसें कितनी आती जाती हैं, इतनी जाती। अभी आप खुद देखिए, जब आप सांस ले रहे हैं वो कैसे बस आ रही है, जा रही है, अपना काम फेफड़ा अपने आप कर रहा है, आ रहा है, जा रहा है। लेकिन वहीं हम अगर इन सांसों पर ध्यान दे दें तो इन लंग्स की कैपेसिटी को इन्हांस किया जा सकता है। जब लंग्स की कैपेसिटी इन्हांस होगी तो जो भी आने वाली सांस है उसमें उपस्थित जो ऑक्सीजन है, एक एक छोटे छोटे कोशिकाओं तक जाएगी, सेल्स तक जाएगी, और उन सेल्स पर जब ये ऑक्सीजन प्रचुर मात्रा में मिलेगी तब जाके वहाँ से हमें ऊर्जाओं का भंडार मिलेगा, तब जाके वहाँ से हम ऊर्जावान होंगे। और ये काम एक दिन में नहीं होगा, आपको निरंतर जो भी आज की वीडियो में मैं अभ्यास बताऊंगी उस बताऊंगी उसको निरंतर करते रहना है। और एक अच्छी बात यह है कि ये अभ्यास इतने सिंपल है आज के कि कोई भी इंसान कर सकता है, किसी भी वक्त कर सकते हैं, कितनी भी बार कर सकते हैं।
कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो आज के अभ्यास में हम कुछ ऐसे फिजिकल प्रैक्टिस करेंगे, ऐसे आसनों का अभ्यास करेंगे जिसके साथ साथ हम सांसों को लेना और छोड़ना अच्छी तरीके से सीखेंगे, जिससे कि शारीरिक लाभ के साथ साथ जो मानसिक लाभ है वो भी मिल सके। और साथ ही इन अभ्यासों को करते रहने से आप बहुत ही जल्दी थकान महसूस नहीं करेंगे, क्योंकि आपके शरीर को, मेरे और आपके शरीर को जो जीवित रखती है वो ये प्राण ऊर्जा है। अगर आप कुछ देर ही नाक बंद करके रखें तो विद इन थ्री मिनट आप इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, ठीक है। इतना महत्व है इन सांसों का। बस इन सांसों पर अगर हम ये काम कर लें तो हमारे शरीर की इस ऊर्जा को हम बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे। तो वीडियो को अंत तक देखना है, कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो जाए, इसीलिए आराम आराम से देखिएगा, समझिएगा, सीखिएगा और नेक्स्ट डे अभ्यास कीजिएगा। और अगर चैनल में नए आए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का अटूट हिस्सा ज़रूर बन जाइएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? चलिए सबसे पहला अभ्यास करते हैं जिसमें हम अपने दोनों पैरों की एड़ियों और अंगूठों को ऐसे जोड़ लेंगे, ऐसे, और दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रहने देंगे। लेकिन हो सकता है बहुत से लोगों का ऐसे बैलेंस ना बने या घुटनों में दर्द हो, तो पैरों के बीच में आप नॉर्मल फासला कर लें इस तरीके से, ठीक है। अब क्या करेंगे कि अपनी एड़ियों और अंगूठों को ऐसे जोड़ लिया, दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखा। अब धीरे धीरे हम ध्यान रखेंगे कि पूरा अभ्यास हम सांसों को सिंक्रोनाइज करके अभ्यास करेंगे। तो सांस लेते हुए दोनों हाथों को बॉडी से दूर करें, सांस ले रहे हैं, सांस ले रहे हैं। जब कंधे तक हाथ पहुंच जाए तो कलाई से अपनी हथेलियों को छत की तरफ मोड़ दें और फिर उसके बाद दोनों हाथों को छत की तरफ लेके जा रहे हैं तो ऐसे अपने रिस्ट को क्रॉस कर लें, ऐसे जैसे चिड़िया उड़ती है ना, ऐसे ऐसे इस तरीके से। तो अपनी राइट कलाई आगे है, लेफ्ट कलाई पीछे है और हाथ को ऊपर की तरफ छत की तरफ खींचे ताकि लंग्स जो है बहुत अच्छी तरीके से वेंटिलेट हों। और फिर सांस ले लिया है, सांस छोड़ते हुए धीरे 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 दोनों हाथों को कंधे के लेवल तक लेके आए। वापस से सांस लें, पहले राइट कलाई आगे थी तो अब राइट कलाई पीछे और लेफ्ट कलाई आगे, इस तरीके से ऐसा। फिर उसके बाद सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रख दें। फिर से देखें, सांस लिया, दोनों हाथों को कंधे के लेवल तक लाया, कलाइयों को घुमा दिया छत की तरफ और धीरे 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 हाथ को छत की तरफ लेके गए। अभी राइट कलाई आगे है, लेफ्ट कलाई पीछे है। सांस लेते हुए पूरा और सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को कंधे के लेवल तक लेके आ गए। वापस से सांस को लिया, लेफ्ट कलाई आगे, राइट कलाई पीछे, हाथ को छत की तरफ खींचा और फिर सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को बॉडी के साइड में लेके आ गए। अभ्यास करते हुए देखिए, सांस ले रही हूँ, सांस छोड़ रही हूँ, नाक से ही, मुंह से नहीं। फिर से सांस ले रही हूँ और फिर धीरे से सांस को छोड़ दे रही हूँ। बहुत से लोग मुंह से सांस लेना और छोड़ना शुरू कर देते हैं, तो मुंह का काम खाने का है, खाना पचाने का है, नाक का काम सांस लेने का है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ज़रा साइड से देखिए आप, जब मैं सांस ले रही हूँ तो अपर बॉडी की किस तरीके से मैंने आ, मतलब अपर बॉडी को किस तरीके से रखा है। सांस लिया, पूरा सांस ले लिया, पूरा सांस ले लिया, पूरा सांस ले लिया, इस तरीके से। और हल्का सा आपको हाथ को छत की तरफ देखना है और नज़रों को जो है तो सामने रखना है, ऐसे ऊपर मत उठा लीजिएगा, ऐसे ऐसे सामने देखना है, वरना आप बैलेंस बिगाड़ लेंगे और गिर जाएंगे। और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 दोनों हाथों को कंधे के लेवल तक लेके आ गए इस तरीके। वापस से सांस लिया और सांस को धीरे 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 छोड़ दिया। दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरे द्वारा संचालित की जाने वाली ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को हम जूम के माध्यम से कंडक्ट करते हैं सो that आप देश दुनिया के किसी भी कोने में हो आसानी से मेरे साथ जुड़ के योग का अभ्यास कर सके। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को कोई भी ज्वाइन कर सकता है, चाहे आप बिगनर हो, ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हो या कोई आपको हेल्थ कंडीशन हो। आपको बताऊं, मेरी क्लासेस में बहुत से स्टूडेंट को बहुत सी ऐसी हेल्थ कंडीशन थी जैसे वो कंसीव नहीं कर पा रहे थे, पीरियड्स की प्रॉब्लम थी महिलाओं को, पीरियड्स टाइम पे नहीं आते हैं, बहुत मानसिक तनाव था, या रात में नींद आने की समस्या है, या डायबिटीज़ की समस्या है, या थायराइड जो है वो इम्बैलेंस हो गया है, वेट मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, मानसिक तनाव, डिप्रेशन, एंग्जाइटी की समस्या थी, शरीर में ताकत नहीं रहती थी या कि फिर ऊर्जा की बहुत कमी रहती थी। ऐसी सारी स्थितियों में भी मेरी क्लासेस ज्वाइन करने के बाद मेरे स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य लाभ मिले हैं। इन क्लासेस को मैं इस तरीके से डिज़ाइन करती हूँ ताकि एक घंटे में आप आसन करें, प्राणायाम करें, ध्यान करें, रिलैक्सेशन करें। अलग अलग दिन हम यौगिक क्रियाएं करते हैं जिससे शरीर की आंतरिक साफ सफाई हो सके, शुद्धि हो सके। अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्लासेस जो है वो बिगनर फ्रेंडली है या नहीं, कंप्लीट बिगनर फ्रेंडली है। और अगर आप ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं ना, फिर भी आपकी प्रैक्टिस को एक लेवल आगे ले जाने में बहुत मददगार साबित होंगी ये प्रैक्टिसेस। अब अगर बहुत से लोग ऐसे हैं जो फिक्स टाइम पे क्लासेस नहीं ज्वाइन कर पाते हैं, तो मैंने कुछ कोर्सेस इस तरीके से डिज़ाइन किए हैं कि इन कोर्सेस को परचेस करके आप दिन में कभी भी, किसी भी वक्त, कितनी भी बार इन वीडियो के माध्यम से अभ्यास कर सकते हैं। इन वीडियोस को आप यूट्यूब पर नहीं पाएंगे क्योंकि एक्सक्लूसिव मेरे वेबसाइट पर अवेलेबल है। और ये पूरी की पूरी क्लासेस और रिकॉर्डेड सेशन का एक ही मकसद है कि आपको ओवरऑल स्वास्थ्य में लाभ मिले।
अगर आप इन क्लासेस और कोर्सेज़ के बारे में और जानकारी चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिएगा, जो कि है W W W dot yoga with Shaheeda dot com, या कि फिर यहाँ पर जो ये व्हाट्सएप नंबर दिया है इस व्हाट्सएप नंबर पर भी जाके आप एक व्हाट्सएप कर सकते हैं ताकि आपको क्लास और कोर्स के बारे में सारी जानकारी भेज दी जाए। जाइए चेकआउट कीजिए। अब इस तरीके का अभ्यास, जैसे जो बिगनर हैं वो इस तरीके से नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ अभ्यास करें। जैसे आपको कुछ हफ्ते का वक्त हो जाए तो इसमें ब्रेथ रिटेंशन यानी कुंभक का भी अभ्यास करें, इससे आपके लंग्स को बहुत ज़्यादा ऊर्जा मिलेगी और जो गैसों का आदान प्रदान है ना, एक्सचेंज है, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज है, वो बॉडी में इंक्रीज होगा, इम्प्रूव होगा। तो किस तरीके से अपने दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखा, सांस लिया, ऐसे होल्ड किया सांसों को, one two three four five, और सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को कंधे के लेवल तक लेके आ गए। वापस से सांस लिया, धीरे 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 होल्ड किया सांसों को, one two three four five, और सांस को धीरे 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 ऐसे छोड़ दिया। जब आप ये काम करें ना तो मुंह से गिनती मत कीजिएगा, गिनती मैंने आपको समझने के लिए कहा। फिर से देखिए, सांस लिया, पूरी सांस फेफड़े पर भर ली भर ली भर ली भर ली भर ली, रोक लिया पाँच सेकेंड दस सेकेंड जितनी आपकी क्षमता हो, सांस को छोड़ दिया नाक से, वापस से सांस लिया, रोक लिया और छोड़ दिया नाक से। है ना कितना आसान अभ्यास, और आपको ये अभ्यास कभी भी कर लें आप, कोई भी लिमिटेशन नहीं है। अब हम दूसरे अभ्यास की तरफ आगे बढ़ेंगे जिसका नाम है फ्रंटल स्ट्रेच ब्रीदिंग। और आपको पता है कोरोना के दौरान सबको ब्रीदिंग करने में कितनी प्रॉब्लम आ रही थी, ऑक्सीजन लेवल कितना ज़्यादा ड्रॉप हो गया था, लंग्स कितने ज़्यादा अनहेल्दी थे। तो ये वाली सारी जो ब्रीदिंग मैं बता रही हूँ, बिहार स्कूल ऑफ योगा की तरफ से कई सारे हॉस्पिटल्स में ये जो टेक्निक है वो अप्लाई की गई और इसके पॉजिटिव रिजल्ट्स इमीडिएटली देखने के लिए मिले। तो ये सारी टेक्निक जो है स्वामी शिवानंदा जी द्वारा ईजाद की हुई टेक्निक है और ट्रस्टेड है और प्रूवन है, तो इसीलिए आप इसका अभ्यास हर रोज़ किया करें। दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखा और फिर उसके बाद अलर्ट हो गए, अवेयर हो गए। अब उसके बाद फ्रंटल स्ट्रेच है ना, तो दोनों पाम्स को अपने थाई के ऊपर सामने की तरफ ऐसे रख लिया। अपने एड़ियों को और अंगूठों को जोड़ के रखें। अगर आपका बैलेंस ना बने तो दोनों पैरों के बीच में फासला कर लें। अगर फिर भी गिरने का डर है तो आप दीवार के सहारे ऐसे खड़े हो जाएं, इस तरीके से, हम्म ऐसे इस तरीके से। अब सांस लेते हुए धीरे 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 दोनों हाथों को छत की तरफ खींचेंगे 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 इस तरीके से। सांस लिया, दोनों हाथों को छत की तरफ खींचा और थोड़ा सा हाथ को पीछे की तरफ ले गए ताकि चेस्ट जो है इसकी कैपेसिटी इन्हेंस हो। कैसे स्ट्रेच होगी और सांस पूरी ले लिया नाक से और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 दोनों हाथों को बॉडी के सामने रख लिया इस तरीके से। सांस लिया, लेके गए और सांस को छोड़ दिया नाक से, धीरे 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 इस तरीके से। सांस लिया नाक से, बहुत धीरे धीरे हाथ को ऊपर लेके गए, पूरे लंग्स पर ध्यान रखा और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 दोनों हाथों को ऐसे ड्रॉप कर दिया। सांस लिया नाक से, बहुत धीरे धीरे ले जाएंगे हाथ को, बहुत धीरे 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 इस तरीके से, और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 इस तरीके से ऐसे ड्रॉप कर देंगे। ये ध्यान रखिएगा, ऐसा ना हो, ये गलती आपको नहीं करनी है। बहुत से लोग ऐसी गलती करेंगे भी, ऐसे नहीं। हम अपनी सांसों के प्रति अवेयर होंगे, सजग होंगे और साथ ही सांसों के साथ अपनी बॉडी को सिंक्रोनाइज करेंगे कि बॉडी कैसे मूव हो रही है, सांस कैसे आ रही है। और सांसों के प्रति जब सजगता होगी तो शरीर भी बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स होगा। ज़रा साइड से देखिए इस अभ्यास को। सांस लिया, ऐसे हाथ को ऊपर उठाते जा रहे हैं, उठाते जा रहे हैं, उठाते जा रहे हैं, सामने देख रहे हैं और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 इस तरीके से दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रख लिया। हाँ, आप इसमें कुंभक का भी अभ्यास कर सकते हैं। कैसे सांस लिया, धीरे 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 नाक से पूरी सांस ले ली और सांस को रोका, वन टू थ्री फोर five. सांस छोड़ते हुए धीरे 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 दोनों हाथ मैंने डाउन कर लिया। तो इस अभ्यास को आप पाँच बार सात बार ऐसा अभ्यास करें। शुरू शुरू में जब अभ्यास हो जाए तो इसका जो रिपीटेशन है बढ़ा सकते हैं। सांस लिया और सांसों को रोक लिया, one two three four five. सांस छोड़ते हुए धीरे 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 इस तरीके से ऐसे ड्रॉप कर दिया। अगर आपको सांस रोकने में दिक्कत आ रही है तो कुछ दिनों तक, कुछ हफ्तों तक बिना सांस रोके अभ्यास करें। अब हमने फ्रंटल स्ट्रेच कर लिया, अब हम अभ्यास करेंगे साइड स्ट्रेच का। साइड स्ट्रेच में भी दोनों पैर की एड़ियों को इस तरीके से जोड़ लिया, अंगूठों के साथ दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखा और फिर उसके बाद सांस लेते हुए धीरे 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 दोनों हाथों को एक दूसरे से दूर किया और धीरे धीरे दोनों हाथ की हथेलियों को एक दूसरे के साथ जोड़ लिया।
और सांस छोड़ते हुए वापस से दोनों हाथों को एक दूसरे से दूर किया, कंधे के लेवल तक आ गए तो दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रख दिया। कितना आसान अभ्यास है ना, इस इससे भी आसान कुछ हो सकता है नहीं। सांस लिया, पूरा हाथ खोलते हुए साइड स्ट्रेच, ताकि साइड की जो मसल्स हैं वो ओपन हो। और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 ऐसे। अगर पैर जोड़ने में परेशानी आ रही तो अलग कर लें। सांस लें और सांस को छोड़ें, ऐसा। सांस लें और सांस को छोड़ दें। ब्रेथ रिटेन करके सांस लें, सांसों को रोकें। वन टू थ्री फोर फाइव, सांस छोड़ दें। सांस ले लें, सांसों को रोकें। वन टू थ्री फोर five और सांसों को छोड़ दें, ऐसा। अब हम अगले अभ्यास की तरफ आगे बढ़ रहे हैं जिसका नाम है बैक स्ट्रेच। बैक स्ट्रेच में पूरी आपकी छाती बहुत अच्छी तरीके से खुलेगी, ओपन होगी। किस तरीके से अभ्यास करेंगे ज़रा देखिए। अपने दोनों पैर की एड़ियों को और अंगूठों को जोड़ लिया है, अलग करना है तो आप अलग कर लें। फिर उसके बाद क्या करें, दोनों हाथों की हथेलियों को इस तरीके से ऐसे एक दूसरे के साथ छाती के सामने जोड़ लिया, इस तरीके से ऐसा, ठीक है। और फिर उसके बाद सांस लेते हुए दोनों हाथों को अलग किया, अलग किया, हथेलियों को बाहर की तरफ घुमा दिया और पीछे की तरफ लेके जा रहे हैं। अभी सांस ले रहे हैं, पूरी छाती को ऐसे ओपन कर रहे हैं, दोनों हाथों को बॉडी के पीछे लेके गए, सामने देखा, ना ऊपर देखिएगा ना नीचे देखिएगा, सामने देखिएगा। और सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को एक दूसरे के साथ इस तरीके से बॉडी के सामने जोड़ लें। सांस लें, पूरी सांस लें जितनी लंग की कैपेसिटी है, पूरी छाती को फुला लें, खींच लें, भर लें सांसों को। और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 दोनों हथेलियों को एक दूसरे के साथ जोड़ लें। आपको पता है इस तरीके से सांस लेने और छोड़ने से आपके लंग्स के साथ साथ आपके हार्ट की भी जो हेल्थ है वो इम्प्रूव होती है। ऐसे सांस लें और सांस छोड़ें। अब आप तो ये समझ गए होंगे कि किस लिए ये कोविड के टाइम पे लोगों को बहुत ही ज़्यादा मददगार ये प्रैक्टिस हुई होगी, क्योंकि पूरे फेफड़े पर काम हो रहा है। सांस लें और सांस को छोड़ें। सांस को रोकेंगे किस तरीके से? सांस लें, सांसों को रोकें, वन टू थ्री four five, और सांस छोड़ते हुए दोनों हथेलियों को वापस से ऐसे जोड़ लें। अगर आप ज़्यादा देर तक सांसों को रोकना चाहते हैं तो टेन काउंट्स तक सांसों को रोकें, एट काउंट तक सांसों को रोकें, जितनी देर आसानी से हो जाए। रोक लिया सांसों को और फिर उसके बाद सांसों को छोड़ दिया।
अब इतने सारे अभ्यास हमने खड़े होके कर लिए, अब लेट कर किए जाने वाले अभ्यास करेंगे। आराम से लेट कर हम करेंगे उदर श्वसन का अभ्यास। ऐसे <clears throat> पैरों को अलग कर लीजिएगा, दोनों हाथों को बॉडी के साइड में कर लीजिएगा। और आपकी समझदारी के लिए मैंने अपना दाहिना हाथ अपने पेट पर रख लिया। आप नहीं रखना चाहते तो दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखें, लेकिन शुरू शुरू में जो बिगनर्स हैं वो अपना हाथ पेट के ऊपर ज़रूर रखें, सो that आप अपने एब्डोमिनल मूवमेंट्स को महसूस कर पाएँ, अपने पेट के ऊपर नीचे जाने को महसूस कर पाएँ। आंखों को बंद कर लें, ध्यान को अपनी नाभि के पास रखिएगा, इस जगह पे, यहाँ पे मेरी नाभि है, यहाँ पे रखिएगा, यहीं पर अपनी हथेलियों को रख दिया। सांस लिया गहरी लंबी नाक से और पेट को गुब्बारे की तरफ फुलाएंगे। कैसे? ऐसा। और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 पेट को खाली कर देंगे, ऐसा। सांस लेंगे और सांस को छोड़ देंगे। धीरे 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 पूरा पेट खाली हो जाए। गहरी सांस लेंगे नाक से, पूरा पेट फूल गया इस तरीके से गुब्बारे की तरह, और सांस छोड़ देंगे ऐसा, पूरा पेट खाली कर देंगे, खाली कर देंगे, पिचक जाए ऐसा। सांस लेंगे और सांस को छोड़ देंगे। कुछ हफ्तों तक ऐसा अभ्यास हो जाए तो फिर आप सांसों को रोकने का भी काम करें। सांस लेंगे, सांसों को रोकेंगे, one two three four five six seven eight, सांसों को छोड़ दें, धीरे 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 खाली कर दें। नई सांस लें, रोक लें, one two three four five six seven eight, और सांस को छोड़ दें ऐसा। नाक से, नाक से ही सांस लें धीरे धीरे, रोक लें सांसों को, one two three four five six seven eight, सांस छोड़ दें नाक से, इस तरीके से। तो इस अभ्यास को आप रात में सोने से पहले भी कर सकते हैं। और हाँ, खाना खाने के इमीडिएटली बाद मत कीजिएगा, क्योंकि इससे आप तुरंत खाना खाए रहेंगे तो पेट को फुलाना, पिचकाना असुविधा होगी। खाना खाने के बाद पेट का काम जो है डाइजेशन का है, तो आप डाइजेशन का विशेष ध्यान रखें। तो सिर्फ ये एब्डोमिनल जो ब्रीदिंग है इसको छोड़ के बाकी की सारी प्रैक्टिसेस आप कभी भी कर सकते हैं, खड़े होके, बैठकर, किसी भी तरीके से।
एक चीज़ का और ध्यान दें कि ऐसा नहीं है कि ये सारी जैसे हमने प्रैक्टिसेस की हैं, पांच प्रैक्टिसेस की हैं, ऐसा नहीं है कि इन सारों को एक बार में ही आप करें। बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास टाइम नहीं रहता है इतना सारा, तो आप इसमें से कोई भी एक अभ्यास सुबह कर लें, फिर थोड़ी देर बाद कर लें जब टाइम मिले, फिर उसके बाद या तो शाम में कर लें, या इसमें से दो अभ्यास कर लें या तीन अभ्यास कर लें, या कोई अभ्यास आज कर लिया, दूसरा अभ्यास दूसरे दिन कर लिया, तीसरा अभ्यास तीसरे दिन कर लिया। और अगर आपके पास इतना वक्त है कि सारे अभ्यास को एक साथ कर लेते कर सकते हैं तो ज़रूर इन सारे अभ्यासों को एक साथ करें। और अगर फिर भी वक्त की कमी है तो सात सात दस दस रिपीटेशन ना करके तीन तीन या पाँच पाँच रिपीटेशन कर लें और अभ्यास को फिनिश कर दें। कभी भी अभ्यास को बहुत जल्दबाजी से ना करें, क्योंकि इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। हम चाह रहे हैं कि सांस जो है बहुत अच्छी तरीके से सिंक्रोनाइज हो बॉडी के साथ और सांसें आराम आराम से लिया जाए, जिससे कि गैसों का आदान प्रदान जो एक्सचेंज है जो हमारी बॉडी में जाके होता है, लंग्स पे जाके होता है, वो बहुत सुचारू रूप से चले और इसकी प्रचुर मात्रा हमारे सेल्स तक पहुंचे, जो कि हमें ऊर्जावान रखने में मदद करेगी। ज़रा ये भी समझ लेते हैं कि इन प्रैक्टिसेस को कब करना है, कितनी देर करना है। इन प्रैक्टिसेस को आप कभी भी कर लें, जब भी आपको आपके बिजी शेड्यूल से वक्त मिले निकाल लें। अच्छा होगा कि आप सुबह सुबह करें, लेकिन इसके अलावा आप कभी भी इनका अभ्यास कर सकते हैं। कौन इंसान इसका अभ्यास कर सकता है? कोई भी इंसान, चाहे आप जवान हो, चाहे आप बुजुर्ग हो या उम्र के किसी भी पड़ाव में हो, आसानी से इसका अभ्यास कर सकते हैं। चाहे आप महिलाएं हो, चाहे पुरुष हो, अगर आपको किसी भी तरीके की कोई हेल्थ कंडीशन है, फिर भी इन अभ्यासों का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आराम से अभ्यास करें। जैसे मैंने आपको बीच बीच में ये भी बताया कि आप दीवार का सहारा ले सकते हैं, पैरों को अलग कर सकते हैं, जितनी आसान से आसान हो सके आपके लाइक खड़े होने की स्थिति, उतनी आसानी से इन अभ्यासों को करें और स्वास्थ्य लाभ पाएँ। कितनी बार इन अभ्यासों को करना है तो मिनिमम सात राउंड तो आप करें ही करें, या कि मैक्सिमम थोड़ा सा इसको बढ़ा के दस से बारह रिपीटेशन करें हर एक प्रैक्टिस को, दस से बारह रिपीटेशन करें जैसे कि मैंने बताया है। और इसके अलावा और कुछ भी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन तो खुला ही हुआ है, जाइए सवाल पूछिए जल्दी से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को अंत तक देखने के लिए। I am sure कि अब जब अंत तक देख लिया है आपने तो आपको सारी जानकारी अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। आपको समझ में आ गई, आप अभ्यास कीजिएगा और इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड कर दीजिएगा, जिससे उनको भी स्वास्थ्य लाभ मिले। अपने घर वालों को बहुत मोटिवेट कीजिए कि वो भी निरंतर योग का अभ्यास करें, क्योंकि योग करने में एक्चुअल में आप अपने शरीर की जो ऊर्जा है उसको इन्हेंस कर सकते हैं और एक खुशहाल ज़िंदगी जी सकते हैं। अब वीडियो को अंत तक देख लिया है, मेरी बातें अच्छी लग रही हैं आपको, तो चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को भी लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
निरंतर योग का अभ्यास करते रहिए। अगली वीडियो में आप सभी से बहुत जल्दी मुलाकात होगी किसी नए टॉपिक के साथ। और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आप कोई टॉपिक मुझे सजेस्ट करें कि कौन सी टॉपिक पर वीडियो बनानी है, मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती है, मेरी बातें कैसी लगती है, आपको समझ में आती है या नहीं, तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में बहुत जल्दी मिलूंगी। नमस्ते।